हेलो फ्रेंट्स गूड इवनिंग आज के इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि किस तरीके से हम अपने कोलियस के प्लांट की केर कर सकते हैं और विंटर में पत्तों को खराब होने से बचा सकते हैं क्योंकि कोलियस का जो पौधा है ये बहुत ज़्यादा सर्दी और पाले को बरदाश नहीं कर पाता और हमारा जो कोलियस का प्लांट है ये बेजान सा दिखने लगता है اور धिरे धिरे ड्राई होने लगता है तो आज के इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि किन फर्टिलाइजर का और किन बातों का ध्यान रखें जिससे कि कोलियस के प्लांट को हम वार्शिक तौर पर बचा सकें फ्रेंट सबसे पहले हम यह देखेंगे कि कोलियस के पौधे को कैसी रोशनी पसंद है यानि how much light does a कोलियस प्लांट need फ्रेंट्स कोलियस के पौधे के लिए सबसे जो ख्लासिकल हिस्सा है वो चाया है यानि शड़ी प्लेस है लेकिन प्रकास जोकिम विवित्ता पर निर्भर करता है यानि कि sunlight कितनी तेज है इस पर डिपेंड करता है कि हम अपने कोलियस के प्लांट को किस जगह पर रखें पुराने जमाने के बीज उगाने वाले कोलियस पौधो को पूरी तरीके से चाया में उगाते थे ये 20 यर्स बिफोर की बाद है लेकिन अब नए पौधो की खेती की जाने वाली किस्मों में उनका सबसे अच्छा रंग गहरा होता है जादा रोशनी में यानि कि यदी हम इ निर्वर करता है यानि कि जलवाई उपर निर्वर करता है कि आप किस जगह पर रहते हैं यदी आप गर्म या शुशक छेतर में रहते हैं तो सभी प्रकारों को कुछ आया की जरुरत होगी यानि कि आप कोलियस के किसी भी विराइटी को यदी आप लगाते हैं तो उसे शे साइट में रख सकते हैं क्योंकि अभी रोश्णी बहुत तेज नहीं होती है फ्रेंट्स दूसरी बात यह है कि कोलियस के पौधों को कैसी मिट्टी पसंद है डू कोलियस पता वाला पीटाधारित पौटिंग मिश्रन होना चाहिए यानि कि जो यह कोलियस का प्लांट है जहां तक मैंने अपने अनुभाव से देखा है इसे एस्टिक स्वाइल पसंद है यानि कि सरसो की खली वाला जो फर्टिलाइजर है जो अक्सर आपने देखा होगा एदि मेरे रेगुलर विवर हैं तो आपने देखा होगा कि सरसो की खली का जो फर्टिलाइजर है वो किस तरीके से बनाते हैं और कोलियस के प्लांट पर या आपने सभी विंटर फ्लारिंग प्लांट पर किस तरीके से यूज करते हैं फिर भी मैं थोड़ा बता देती हूं मस्टर्ड केक को दो-तिन दिनों के लिए पानी में भीगो दीजे और फिर उस वाटर को बहुत ही पतली सी गोल बना करके थिक लेयर बिल्कुल नहीं होनी चाहिए अदर्वाइस आपके प्लांट में फंगस लगने के चांसेज रहेंगे एक पतली सी गोल बना करके आप अपने सभी विंटर फ्लारिंग प्लांट पर दे सकते हैं कोलियस के प्लांट पर मस्टर्ड केक फर्टिलाइजर का बहुत ही जादा जादूई असर होता है फ्रेंट्स अब थर्ड टॉपिक यह है कि कोलियस के पौधे क को कितना पानी देना चाहिए कोलियस प्लांट वाटर रिक्वार्मेंट्स कोलियस के पौधे मिट्टी में सबसे अच्छी तरीके से विक्सिद होते हैं पानी के बजाए कुछ लोग पानी में भी इसे ग्रो कर लेते हैं लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मिट्टी में कोलियस और एक बार शाम के टाइम में उसके पत्तों पे जरूर स्प्रिंकल किया करें, इससे पत्ते चमकदार भी होते हैं और बहुत ही आकार में बड़े निकल करके आते हैं, मिट्टी हर समय गीली नहीं रहनी चाहिए, लेकिन लंबे समय तक जादा सुखी मिट्टी पौदों की व उपर से खाद डाल रहे हैं, लेकिन वो खाद उसके रूट्स तक नहीं पहुंसते हैं और धीरे धीरे आपका पौधा खराब होने लगता है, तो जब कभी भी आप प्लांट लगाएं तो ड्रेनेज होल का पूरा ख्याल रखें कि कभी भी मिट्टी में पानी खड़ा ना ह फ्रेंट्स नेक्स टॉपिक यह है कि टेंप्रेचर और हुमिडिटी किस तरीके के टेंप्रेचर में ये कोलियस का प्लांट ग्रो करता है, फ्रेंट्स को थोड़ा गर्म और नम स्थिती में अच्छे तरीके से ग्रो कराया जा सकता है, ठंडे मौसम में आप कोलियस को बच प्रूनिंग करने से अपने पौधों को आप बचा सकते हैं यदि पौधे बहुत ज़्याद़ा लंबे हो रहे हैं लेगी हो रहे हैं तो आप उन्हें प्रून कर दीजिये जहां से भी आप प्रून करोगे देखो इस जगह से मैंने कट किया है तो यहां से नई पत्तियां निकलना शुरू हो जाती है तो कोलियस को घना बनाने का सबसे आसान तरीका है कि आप इसे उपर के दो पत्तों को पकड़ करके प्रून कर दीजे कोलियस के पौधे जो है थोड़ी सी गर्माहट वाली जगह पर बहुत ही अच्छे से पनपते है फ्रेंट्स यह जो कोलियस का प्लांट है इसे हर एक 15 दिनों पर ठंड में आप मस्टर्ड केक फर्टिलाइजर जरूर दिया करें थैंक यू फ्रेंट्स